हनमान जी महराज के लिए कौन कौन से काम कठिन नहीं है अरे हनमान जी के लिए कोई भी काम कठिन नहीं है कौन कौन से ऐसा काम हनमान जी ने किया तो सुन लीजिए कल हमने आपको तीन बातें सुनाई दी लंका जाना संजीबनी बूटी लाना अजर अमर सेना को हटाना ये त तीनों कठिन काम हनमान जी ने किये थे आज हम आपको एक दो बात और बता देते हैं कवन सुका जे जो नहीं हो और कौन सा काम हनमान जी ने कठिन किया जब रामा दल में रामण जीत नहीं रहा था रामण हारने लगा सेना मरने लगी तो रामण ने को याद आया अब राम और लक्षमन और हनमान से जीतना मुश्किल है तो रामण ने एक और रामण को बुलाया जो बड़ा माया भी था वह पाताल लोक का राजा था यह रामण से ज्यादा खतरनाक था भाईया इसका नाम तो रामण था पर जो पाताल लोक का राजा कोट का राजा था उसका नाम अही रामण था अही रामन को बुलाया इधर आओ क्या बात है रामन ने पूरी बात बताई दो राजकुमार हैं एक का नाम लक्षमन एक का नाम राम एक बंदर है बहुत खतनाक है क्या नाम है हनुमान बहुत डेंजर है उस से जीतना मुश्किल है उसके आंगे तो ठीक है पीछे भी टिकना मुश्किल है और हमारी तो पूरा सम्राज चला जाएगा रामण नाम मिट जाएगा भाईया हमारी मदद करो तुम हमारी मदद करो अही रामण बोला क्या मदद करे कुछ भी उन दोनों को अगर मार सको तो मार दो अही रामण बोला हम है माया भी हमारी सक्ती पाताल लोक में ज़्यादा काम करेगा हम एक काम करते हैं माया का रूप धारन करके बिभीशन बन कर जाएगे राम और लक्षमन को दोनों को उस युद्ध भूमी से चुरा करके रात के समय ले जाएगे अपाताल लोक में ले जाकरके अपनी कुल देवी को बली चड़ा देंगे बोलो जैस या राम यही किया रामण बोला यह बढ़ी आए ठीक है ठीक है ले जाओ ले जाओ रात हुआ हनमान जी पहरे पर बैटे हैं क्यों हनमान जी का काम ही है राम दुआरे तुम रखवारे राम दुआरे राम दुआरे तुम रखवारे राम जी के दरबाजे पर हनमान जी का पहरा होता हनमान जी कहां जहां राम का मंदर वहां हनमान जी और राजस्थान के पागलो कथा तो हम सुनाई रहे एक बात और नोट कर लो अगर तुम्हें हनमान जी का पहरा चाहिए तो अपना घर और अपने घर के मालक तुम स्वयम मत बनो अपने घर में राम जी को बैठा दो घर का मालक भी राम जी को बना दो किसको मालक बनाओ बोलो अरे किसको भीया तो होगा क्या राम जी तुम्हारे घर के माले को घर पर अगर राम जी का मंदर होगा तो हनमान जी महराज को बुलाना नहीं पड़ेगा क्योंकि राम दुवारे हनमान जी पहरे पर बैठे पर अही रामन बड़ा माया भी बिवीशन का रूप धारन करके राम और लक्षमन को चुड़ा करके ले आया सुबै हुई हाँ हाँ कार मच गया राम जी कहा है हनमान जी बोले रात के समय बिवीशन जी से कहा तुम ही तो आये ते रात के समय इसके बाद नहीं है पता बिवीचन जी बुले हम तो आए ही नहीं हनमान जी बुले जूट मत बोला रात को तुम आए थे बिवीचन जी बुले हम नहीं आए हनमान जी बुले आए थे हम कौन न सामय भांग खाके बैठे हम याद है तुम आए थे तो बिभीशन जी नें बुद्धी लगाई हनमान जी हमारे जैसा अगर कोई रूप धारन कर सकता है तो वो एक ही है कौन पाताल कोटी का राजा अही रावन लगता है वही भगवान को लेकर चला गया सब बानर भालू रोने लगे सबकी आँखों में आसुआ गए जब राम जी ही चले गए अब लड़ेगा कौन हलुआ लक्षमन जी ही चले गए अब लड़ाई कौन करेगा है ऐसे समझो किसी बरात का दूला गायब हो जाए तो पर बरात कहां नागन डांस करेगी किसी बरात का दूला गायब हो जाए तो क्या बरातियों का कोई स्वागत करेगा जोहर से बोला बरातियों का तभी स्वागत होगा जब दूला होगा उसी परकार युद्ध तो तभी होगा जब राम जी होगे अब सब के उपर संकट पड़ गया हे हनमान जी संकट से मिटाने का काम तुम्हारा ही है हम बानरों को बचाने का काम तुम्हारा ही है अब तक बचाया अब एक बार और बचाओ राम जी को लक्षमर जी को लेकर के आओ ये काम कठिन है कोई नहीं कर सकता जाम बन्त जी बोले चुनता मत करो हनमान जी जाएंगे क्यों कि जो ही आठदोंकरा म一 Emmanuel जाएंगे हनमान जी ने एक शलमारी पातालोक मे पहुच गए पातालोक में पहुचे दरवाजे पर एक और बंदर लगा था जो दिखने में हनमान जी के जेसा था geek in a जने गौहर से देखा हमारी फोटू का आप भी कहां से आ गई यह तो हमारी फोटु काभी है उनल मैं जी बुले हट जा बंदर बुला कहां हट जा हम यहां पर पहड़ेदार है हनमान जी और उस बंदर का युद्ध होने लगा हनमान जी खूब मुक्का मारें वो बंदर भी कम नहीं ता वह भी हनुमान जी से भयंग कर लड़े हनुमान जी बोले यह दाव प्थ तो हमारे है तुम क्या नाम है तुमारा वह बन्दर बोला हमारा नाम हनुमान पुत्र मकरदouring जहे हनमान जी बोले भाईया तुम हनमान पुत्र हो मगरत दुज बोले हाँ हनमान जी बोले तुम कहां से उनके बेटा लग रहे अभी बताया नहीं कहां से लग रहे हैं हरत दुज बोले हम लग रहे हैं हैं जी मनीवन बोले अधर साधी तक ने भाई है बेटा तो छोड़ो जब साधी ने भाई तो बेटा कहां से मनी मन सोचने लगे कोई माया भी होगा हमाई संपत्ती लेने के चक्कर में नाम बता रहा हूँ हनमान जी बोले चुप रहो हनमान जी का नाम मत बद नाम करो कि तुम हनमान पत रहो हनमान जी के बेटा कहां से हो गए बो बंदर बोला तुम्हे क्या लेना देना तुम क्या हनमान जी हो हनमान जी बोले हम वही हैं जिनके नाम को तुम बता रहे अरे पिता जी पिता जी हनमान जी बोले चुप पिता जी मत बोलो हम कब हो गए किदर साधी तक भाई नहीं है और तुम कहां से हो गए तम्मकरत दुजने पूरी घटना बताई आप जब लंका गहे थे आपकी पूँच में आग लगी थी पूँच बुजाई खोए स्रम आपने समुद्र में जाकर के पूँच को बुजाया था आग के कारण पसीना आ गया था पसीना की बूंद गिरी थी समद्र में उस बूंद को हमारी माता जी ने पालिया था उसी के कारण हमारा जन्म हुआ हम हो गये तुम्हारे बेटा के नहीं भाए हनमान जी बोले जय हो हनमान जी धीरे से कांग में बोले अकेले ही होके डबा ले जो हो और तो नहीं है एक ही हो के और भी है एक ही हो के और भी है अदूझ बेटा पहले तुम तुम क्या कर रहे पिता जी हम तो सिकर्टी गाड की नोकरी लग गई हमारी यहां दरवाजे पर पहरेदार है अनमान जी भुले बाप तो बाप होता है कस दिये हाथ पे बंदे रहो अनमान जी अंदर गए भुलो जैसी आराम वहां पर राम जी लक्षमर जी चिंता में इतना बड़ा संकट आ गया क्या संकट आ गया लक्षमर जी वुले थोड़ी देर में गरदन कटने बाली है राम जी वुले चितना चिंता मत करो बचाने बाला भी आने बाला है लक्षमर जी वुले काय में आएगा पाताल लोक में हैं उपर होते तो नवीगेशन काम करता है मैप मुण करने नींचे का मामला है यहां कोई सेटेलाइट सिस्टम भी काम नहीं करना यांगी बोले चिंता मत करो लक्षमान जी बोले चिंता नहीं एक अगुछी द्युकॉए लक्षमन जी बुले काम कठेने तब राम जी ने भी कहा होगा जो नहीं हो ही तात तुम पाई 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 हनमान जी छोटा रूप धारन कर लेते हैं अब कैसे जाएं बचाने तो जो थाली में लाल लाल पुस्प जा रहे थे उसी लाल लाल फूल में अंजनी के लाल बैठ गए लाल लाल पुस्प में अंजनी के लाल बैठ गए जैसे लाल लाल पुस्प में अंजनी के लाल बैठ कर राम जी के सामने से घुजरे राम जी पड़े थे लक्षमर जी पड लाल बचाने आ गया है अंजनी का लाल लक्षमर जी बोले कहां है राम जी बोले देखो वो है ठाली में अरे लक्षमर जी बोले उसमें तो कुछ भी नहीं है लाल लाल फूल है राम जी बोले धीरे से जम नजदीक से देखो लाल लाल पुस्म में ही तो अंजनी का लाल है क्य पंच मुकी हनमान जी ने एक बार में पांचों दीवकों को बुझा दिया राम लक्षमन को बचा लिया और यहां ये चौपाई सित्त हो गई कौन सी चौपाई कवन सुकाज कठीन जगमाई कवन सुकाज के लिए कोई भी काम कठीन जोर से बोलो क्या नहीं है तो कौन-कौन आज से हनमान जी की भक्ती करेगा बागे सुर्धाम कौन-कौन आने बाला है पूझा करोगे हनमान जी की पक्का के कच्चा जो समय के हों समय दो-चार दिन के लिए या जिन्दिगी भर के लिए तो जाओ हम भी साच और वालो पत्मेडा से जुड़े पागलो बचन देते हैं आज से तुम्हारे संकट तुम्हारे नहीं हमारे बीर बजरंग बली के हैं कर दो